So welcome friends, now recently एक वीडियो आपने देखा होगा कि एक दंपत्ति अपने कीमती सामानों के साथ साथ उसमें पैसे भी लुटा रहे हैं। ये वीडियो इस वक्त काफ़ी सुर्खियां बटोर रहा है। इसमें आप देखिए कि ये दंपत्ति दूल्हे और दुल्हन के रूप में सजे हुए दिखाई दे रहे हैं और सर से लेकर पांव तक इन्होंने सोने के आभूषण पहने हुए हैं। इनके साथ यहाँ पर म्यूजिशियंस और डांसर्स का एक बैंड भी दिखाई दे रहा है। लेकिन ये वीडियो इतना चर्चा में क्यों है और ये किस प्रकार आज की स्वार्थ के पीछे अंधी दुनिया के लिए एक सबक है, ये समाज को क्या संदेश पहुंचा रहा है, इसके बारे में आज हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। पर उससे पहले अगर आप चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो please do like, subscribe the channel and press the bell icon. दरअसल फ्रेंड्स, ये मामला गुजरात का है। गुजरात एक ऐसा राज्य जिसका नाम जुआ पर आते ही एक छवि आती है व्यापारियों की, बड़े बड़े बिजनेसमैन की छवि आती है दिमाग में ऐसे लोगों की जिनकी तिजोरियों के साथ साथ उनके दिल भी काफी बड़े हैं। इसी गुजरात के एक बिजनेसमैन जिनका नाम है भावेश भाई भंडारी, जिनकी 19 वर्षीय बेटी और एक 16 वर्षीय बेटा आज से करीब 2 साल पहले मतलब कि वर्ष 2022 में भिक्षुत्व ग्रहण कर लेते हैं और सभी से रिश्ते नाते तोड़कर सन्यासी बनकर अपना पूरा जीवन एक साधु की बातें जीने के लिए घर से निकल पड़ते हैं। उनके बाद इन बच्चों के माता पिता को भी वही लगता है कि संसार की मोहमाया से दूर जो जीवन है, जहाँ पर हमारे बच्चे गए हैं, वो एक अलग दुनिया है जिसमें न कोई चिंता है और न ही किसी बात की कोई फिक्र है, तो बस सिर्फ शांति और संतुष्टि। अपने 16 वर्षीय बेटे और 19 वर्षीय बेटी को मार्गदर्शक मानकर भावेश भाई भंडारी और उनकी पत्नी जीनल बेन, ये दोनों भी फरवरी 2024 में ये फैसला लेते हैं कि हमें भी इस दुनिया से सभी बंधनों से अब दूरी बना लेनी चाहिए। और ये फैसला इनका इतना दृढ़ होता है, इतना अटूट फैसला होता है कि भावेश भाई भंडारी और उनकी पत्नी अपनी लगभग 23 मिलियन अमेरिकी डॉलर की संपत्ति को सड़कों पर लुटा देते हैं। 23 मिलियन अमेरिकी डॉलर यह कोई छोटी मोटी राशि नहीं होती है। यहाँ पर हम बात कर रहे हैं 200 करोड़ भारतीय रुपये की। इस वीडियो में साफ साफ दिखाई दे रहा है कि भंडारी दंपत्ति रास्ते में लोगों पर कपड़े, सिक्के और नोट फेंक रहे हैं। हालांकि कुछ comment ऐसी भी है इस वीडियो को लेकर जो कि नेगेटिव है, जैसे कि कुछ लोग बोल रहे हैं कि ये एक दिखावा है, अगर इनको सन्यासी बनना ही है तो इस प्रकार का दिखावा क्यों करना। तो देखिए, उन लोगों को मैं यहाँ पे एक संदेश देना चाहता हूँ कि चाहे दिखावा हो, हमने आए दिन सोशल मीडिया पर ऐसे वीडियो भी देखे हैं जिसमें अगर कोई किसी की मदद कर रहा है तो वो उसका वीडियो बना रहा है या उसकी कोई पोस्ट सोशल मीडिया पर साझा कर रहा है। तो देखिए, ये चीज़ें सही होती है। सही इस वजह से होती है क्योंकि चाहे दिखावे के चक्कर में, लेकिन अगर हम किसी की मदद करते हैं तो हम कहीं ना कहीं किसी का भला ही कर रहे हैं, उससे उसका फ़ायदा ही हो रहा है। अगर किसी ज़रूरतमंद को हमारी वजह से या हमारे जरिए कोई वस्तु पहुंचती है जो कि उसके ज़रूरत की हो, जो कि उसकी तकलीफों को कुछ कम कर सके, तो वीडियो बनाना सही है। अगर दिखावे के चक्कर में भी अगर किसी का भला हो रहा है तो मेरा ऐसा मानना है कि वो वीडियो बनाना गलत नहीं होता है। अगर हम बात करें इस भंडारी दंपत्ति की, तो इन्होंने अपने पूरे जीवन काल की जमा पूंजी लुटाकर ये फैसला लिया है कि ये 22 अप्रैल को अपने परिवार के साथ सभी संबंधों को तोड़ देंगे और पूरे भारत की नंगे पैर यात्रा पर निकल पड़ेंगे। और उसके बाद वो केवल भिक्षा पर जीवित रहेंगे और इस दौरान उनके पास केवल एक सफ़ेद वस्त्र, भिक्षा के लिए एक कटोरा और एक झाड़ू होगी। ऐसा ही एक मामला वर्ष 2023 में भी देखा गया था, जब अपने बेटे और अपनी बेटी के द्वारा इसी प्रकार के जीवन का निर्णय लेने के बाद गुजरात के ही एक मल्टी मिलेनियर हीरा व्यापारी और उनकी पत्नी ने भी अपनी संपत्ति का त्याग कर दिया था।
और अपना जीवन भिक्षु और भिक्षुणी के रूप में समर्पित कर दिया था। और इस प्रकार की घटनाएं हमें ये शिक्षा देती है कि जीवन में शांति और संतुष्टि, इससे बड़ी कोई पूंजी नहीं होती है। आज पूरी दुनिया केवल और केवल अपने स्वार्थ को साधने में लगी हुई है। सब सिर्फ पैसे के लिए पागल है, इस उम्मीद के साथ कि पैसा उनको खुशी देगा। लेकिन जब पैसा उनको मिल जाता है तो उसके बाद की जो वास्तविकता होती है वो कुछ और ही होती है। इस वीडियो के जरिए मैं यहाँ पर ये बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ कि पैसे मत कमाओ और जो कमाए हैं उनको दान कर दो, क्योंकि मैं खुद इस वीडियो से कमाई कर रहा हूँ। वीडियो बनाने का उद्देश्य बस इतना है कि आपको ये समझ आ जाए कि पैसा जीवन नहीं होता है। इसे सुख सुविधा के सामान खरीदे जा सकते हैं, पर अगर संतुष्टि नहीं मिली तो वो ही सुख सुविधा की वस्तुएं कांटे की तरह चुभने लगती है। आए दिन हम खबरें देखते हैं कि पैसे के लिए भाई ने भाई के साथ धोखा कर दिया, पुत्र ने पिता को घर से निकाल दिया, और ऐसे ही बहुत सारे मामले हमको रोजमर्रा के जीवन में देखने को मिलते हैं। अपने आसपास, यहाँ तक कि अपने घर में भी यही सब चलता रहता है, जबकि पैसा सिर्फ जीवन को आराम से जीने के लिए चाहिए होता है, पर आज उसी पैसे से आराम छीन चुका है। गुजरात के इस दंपति ने यह बताया कि जीवन का लक्ष्य केवल मानवता को सही डायरेक्शन देना होता है। अगर पैसे से ये काम नहीं कर पा रहे हैं तो सब छोड़कर सन्यासी बन जाओ, पर जीवन को व्यर्थ नहीं जाने दो, क्योंकि हम सिर्फ पैसा कमाने के लिए धरती पर नहीं आए हैं, बल्कि इसलिए आए हैं ताकि वापस जाने से पहले नीचे कुछ ऐसा छोड़ जाए जो कि दूसरों के जीवन को भी सार्थक कर दे। केवल अपना स्वार्थ साधना ये जीवन नहीं होना चाहिए। और अगर हम बात करें जैन भिक्षुक बनने की, तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि चंद्रगुप्त मौर्य ने भी अपने जीवन के अंतिम क्षणों में अपना जो जीवन है वो जैन धर्म को समर्पित कर दिया था और जैन भिक्षुक बनकर सन्यासी की राह पर निकल पड़े थे। देखिए, जैन भिक्षुक बनना, जिसे कि जैन साधु या साध्वी कहा जाता है, एक गहरा आध्यात्मिक और व्यक्तिगत निर्णय होता है। इसके लिए सबसे महत्वपूर्ण ये होता है कि सांसारिक मोहमाया का त्याग किया जाए और आध्यात्मिक ज्ञान के मार्ग पर चला जाए। हालांकि विभिन्न जैन परंपराओं और संप्रदायों के बीच विशिष्ट आवश्यकताएं और प्रथाएं अलग-अलग हो सकती है। यहाँ पर जैन भिक्षु बनने के लिए जो सामान्य पहलू है, जो कि लगभग सभी जैन परंपराओं में कॉमन होते हैं, उनको हम थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं। देखिए, सबसे पहले तो जैन भिक्षुओं को जैन सिद्धांतों, जैन दर्शन और आध्यात्मिक मुक्ति के मार्ग में दृढ़ विश्वास होना चाहिए। मतलब कि उन्हें त्याग, सादगी और आत्म अनुशासन का जीवन जीने के लिए दृढ़ संकल्पित होना पड़ता है। इसके साथ जैन भिक्षुओं को जैन दर्शन और जैन धर्म ग्रंथों, साथ साथ अनुष्ठानों और प्रथाओं की समझ होनी चाहिए और उसको समझने के लिए उनको गहरे और कठोर अध्ययन से गुजरना पड़ता है। जैन भिक्षुक अपना पूरा जीवन ज्ञान की खोज और जैन शिक्षाओं के चिंतन के लिए समर्पित कर देते हैं। इसके अलावा जैन भिक्षुओं को सांसारिक संपत्ति के साथ साथ सभी इच्छाओं और सभी आसक्तियों का त्याग करना पड़ता है। यह समझ लो कि इसमें भौतिक संपत्ति साथ साथ परिवार के जो रिश्ते नाते होते हैं और अपने जितने भी सामाजिक दायित्व है उन सभी का त्याग करना पड़ता है। हम सभी जानते हैं कि जैन धर्म अहिंसा और सभी जीवित प्राणियों के प्रति करुणा पर जोर देता है और इसीलिए जैन भिक्षुओं में सहानुभूति, दयालुता और उनके विचारों में शुद्धता भी होती है। चलिए आज की वीडियो में इतना ही। इसके बारे में आपके क्या विचार है आप comment बॉक्स में बता सकते हैं। अगर वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक कर लीजिए, चैनल पर नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Wish all the very best, thank you so much.